हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel Competition Community पे आप सभी बच्चों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो जैसा कि हम लोगों ने पिछले क्लास में pronoun को पढ़ना शुरू किया था, तो हम आशा करते हैं कि आपने pronoun के फर्स्ट पार्ट को ज़रूर से देखा होगा, pronoun के फर्स्ट वीडियो को आप सबों ने ज़रूर से देखा होगा। ठीक है, अब इसके आगे की बात करते हैं तो हमने आपको जैसा कि पिछले क्लास में भी बताया था कि अब तक हम लोगों ने इसके पहले यानी कि pronoun के फर्स्ट पार्ट के पहले नाउन को डिटेल में पढ़ा था, सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट को डिटेल में पढ़ा था और अब बिल्कुल basic level से, बिल्कुल जीरो लेवल से हम लोग pronoun को पढ़ना शुरू कर रहे हैं। ठीक है, इसी कड़ी में हमने आपके pronoun के फर्स्ट वीडियो को बनाया था और हम सबों ने उसके माध्यम से pronoun को बिल्कुल जीरो लेवल से, यानी कि ऐसे बच्चे जो ग्रामीण परिवेश से बिलोंग करते हों या ऐसे बच्चे जिनके इंग्लिश बहुत ही ज़्यादा वीक हो, ऐसे उन सभी बच्चों को हमने कवर करने का प्रयास किया। ठीक है, हम सबों का अर्थात हमारा जो यूट्यूब चैनल है Competition Community, इसका उद्देश्य ये है कि हम ऐसे सभी बच्चों को एक प्रकार से सहायता उपलब्ध करवा सकें सरकारी नौकरी की तैयारी के लिए, जो बच्चे किसी भी तरीके से आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं या किसी भी तरीके से आर्थिक रूप से उनको परेशानी हो रही हो आफ्टर कोविड या बिफोर कोविड। ठीक है, या ऐसे बच्चे जो शहरों में आके पढ़ाई नहीं कर सकते, ऐसे उन सभी बच्चों का हमारे इस चैनल का उद्देश्य यही है कि ऐसे उन सभी बच्चों का ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हम लोग तैयारी करवा के और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का एसएससी में सिलेक्शन करवा सकें, ताकि ऐसे सभी बच्चे या इनमें से ज़्यादातर बच्चे आर्थिक रूप से वो आत्मनिर्भर बन सकें। ठीक है, इसी कड़ी में हम लोग अपने इस YouTube channel पे आप सबों के लिए निःशुल्क एसएससी की तैयारी के लिए ये वीडियो कोर्स लेकर आए हैं। ठीक है, चलिए तो अब आज के इस वीडियो सेशन को आगे बढ़ाने के पहले हम आपको एक बार रिमाइंड करवाते चलें कि अब तक यदि आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर से हिट करें ताकि हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। ठीक है, इसके आगे की बात करें तो हम लोग अपने इस कोर्स में आपको जो यहाँ पढ़ाते हैं, जैसे आज हम जो लेक्चर डिलीवर करते हैं या हमारे जैसे जो भी फैकल्टी आपको लेक्चर डिलीवर करते हैं, वो सभी लोग आपको इसका पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, और इसके अलावा प्रत्येक संडे को, एवरी संडे को आपको एक प्रैक्टिस सेट उपलब्ध कराया जाता है। ये सारी चीज़ें आपको पीडीएफ के माध्यम से उपलब्ध कराई जाती है जो हमारे वेबसाइट पे अवेलेबल है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और यदि पीडीएफ तक पहुंचने पे, <clears throat> प्रैक्टिस सेट तक पहुंचने पे आपको कहीं कोई प्रॉब्लम होती है तो इसके रिगार्डिंग आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। ठीक है, हालांकि ज़्यादातर चीज़ें या मैक्सिमम चीज़ें हम लोगों ने इस तरीके से अरेंज करी है कि आपको सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही उपलब्ध करवा दी जाए। तो इन सभी चीज़ों का आप फ़ायदा उठाइए। प्रैक्टिस सेट जिस तरीके से हम सबों ने तैयार किया है इस तरीके से शायद ही कहीं आपको उपलब्ध कराया जाता है। और जिस तरीके से हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं बिल्कुल ही जीरो लेवल से, ताकि गांव का भी कोई बच्चा जो एकदम से इंग्लिश में वीक हो वो भी इंग्लिश को ठीक कर सके और अपना सिलेक्शन गवर्नमेंट जॉब में करा सके। ठीक है, तो चलिए आज के अपने इस वीडियो सेशन को आगे बढ़ाने के पहले हम आपको एक बार पिछले क्लास में जो पढ़ाए थे उसका एक बार ग्लिम्स हम लोग देखते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखना शुरू करते हैं कि हम लोगों ने पिछले क्लास में क्या पढ़ा था। तो पिछले क्लास में हम लोगों ने pronoun जो पढ़ना शुरू किया था उस कड़ी में ये कुछ सेंटेंस के एग्जाम्पल लेकर हमने आपको इन सभी सेंटेंसेस में यूज़ किए गए नाउन के बदले अप्रोप्रिएट pronoun का यूज़ करना सिखाया था। उसके बाद इस टेबल को हमने आपको सिखाया था किस टेबल को किस तरीके से रटना है, किस तरीके से याद रखना है और ये टेबल कहाँ-कहाँ आपको बेनिफिट देने वाला है। तो इस टेबल का लाभ न सिर्फ केवल pronoun के टॉपिक को या pronoun के क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको मिलता है, बल्कि इसका फ़ायदा आपको नरेशन, वॉइस, क्वेश्चन टैग और भी ग्रामर के दूसरे बहुत सारे सेक्शंस में देखने को मिलता है। ठीक है, फिर इसके बारे में हमने आपको बताया था कि सब्जेक्टिव को ही हम लोग नॉमिनेटिव भी कहते हैं। तो subjective case equal to nominative case, ये जो ऑब्जेक्टिव केस है इसी को हम लोग एक्यूजेटिव भी बोलते हैं। तो objective case equal to accusative case. फिर ये क्या है, तो ये दोनों है पॉसेसिव केस। पॉसेसिव केस में ये है पॉसेसिव एडजेक्टिव, ये है पॉसेसिव pronoun. ठीक है, इसका बड़ा बेहतरीन तरीके से हमने यूज़ करना आप सबों को पिछले क्लास में अर्थात pronoun के पार्ट वन में सिखाया था। ठीक है, तो यदि आप में से कोई भी कैंडिडेट या कोई भी बच्चा pronoun के फर्स्ट पार्ट को देखना भूल गया हो या किसी भी कैंडिडेट को pronoun के इस टेबल को यूज़ करने में कहीं भी एक परसेंट भी प्रॉब्लम होता है तो आप हमारे pronoun के फर्स्ट पार्ट का जो वीडियो है उसको ज़रूर से देखिए, आपके ये सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, इसका यूज़ करते हैं हम लोग सब्जेक्ट की जगह पे इस कॉलम का, यानी कि सब्जेक्टिव केस वाले कॉलम का। इसको हमने आपको बताया था किस तरीके से याद रखना है, I, my, mine, me, we, our, ours, us. अब देखिए इन सबों को हम लोग कहते हैं एक एक फैमिली। जैसे ये आई के जो चारों हैं इनको हम लोग कहते हैं आई फैमिली, वी का वी फैमिली, यू का यू फैमिली, ही का ही फैमिली, सी का सी फैमिली, इट का इट फैमिली, दे का दे फैमिली, इसके नीचे वन का वन फैमिली। ठीक है, फिर हमने इसके बारे में आपको बताया था कि इनमें से कौन-कौन से कौन-कौन से पर्सन से बिलोंग करते हैं। तो आई और we first person, you second person and I, we, you इन तीन वर्ड को छोड़ के बाकी सारे जितने भी pronoun है या नाउन है सबको हम लोग क्या कहते हैं, तो सबको कहते हैं थर्ड पर्सन, ठीक है। फिर इसके बारे में हमने आपको बताया था इसके आगे कि इनमें से कौन-कौन से प्लूरल हैं, प्लूरल वर्ब लेते हैं, कौन-कौन से सिंगुलर हैं, सिंगुलर वर्ब लेते हैं, ठीक है। और फिर इन सबों को कवर करने के बाद हम लोगों ने यहाँ से क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू किया था, ठीक है। तो इनको आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ तक की चीज़ों, यहाँ तक की चीज़ों को हम लोगों ने पिछले क्लास में कवर किया था। अब आज बारी है यहाँ से हम सबों को पढ़ने की, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग आज के इस, अ, pronoun के सेकंड पार्ट में कवर करने शुरू करेंगे। यहाँ से इसका कॉन्सेप्ट क्या है, आइए अब हम लोग यहाँ पे चर्चा करना शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखें कि जो बी ई बी है ये होता क्या है। बी का हिंदी मीनिंग क्या होता है, होना। इस बी का हिंदी मीनिंग क्या होता है, तो मीनिंग होता है होना, ठीक है। तो हमें होना से कोई मतलब नहीं है। इनका कॉन्सेप्ट क्या है और इनका यूज़ करके किस तरीके से आपके SSC एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसकी चर्चा हम लोग करेंगे। और हम इसके पहले के, अ, नाउन के वीडियो में भी बता चुके हैं, आज फिर से आपको रिपीट कर रहे हैं कि ये जो हम लोगों का कोर्स है ये सारे SSC के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब हम लोगों ने ये कोर्स लेकर आना शुरू किया था, जब हम लोग ये कोर्स लेकर आए थे, तब उस टाइम SSC का कोई कैलेंडर इशू नहीं हुआ था। हम लोगों ने ये कोर्स लॉन्च किया, उसके कुछ दिनों के बाद, कुछ ही दिनों के बाद SSC का कैलेंडर इशू हो गया, जिसमें आप देख सकते हैं या आप अब जानते हैं कि सीजीएल को पहले रखा गया है, CHSL को उसके एक महीने बाद रखा गया, ठीक है। तो ये जो हमारा वीडियो सेशन है ये आपके सीजीएल के लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि CHSL के लिए, ठीक है। बातें समझ में आ रही है तो इसका ध्यान रख के आप सभी बच्चे SSC के फॉर्म को जल्द से जल्द भर लीजिए और जल्द से जल्द भर के आप जल्दी से जल्दी अपने आप को, खुद को इम्प्रूव करना शुरू कीजिए। सारे वीडियो सेशंस को आप सब लोग ज़रूर देखिए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके नंबर ऑफ़ क्वेश्चन आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। चलिए तो अब देखिए ये जो वर्ब बी है, इस बी के कितने फॉर्म होते हैं, ये जो वर्ब बी है इसके कितने फॉर्म होते हैं। देखिए इज, एम, आर, ये सारे इसी के फॉर्म है, इज, एम, आर सारे इसी के फॉर्म है। फिर वॉज, वर, ये सारे इसी के फॉर्म है। फिर देखिए ये बिन, ये देखिए बिंग, ये सारे इसी के फॉर्म है, ठीक है। तो बी, वॉज, बिन ऐसा हम लोग पढ़ते भी आए हैं वर्ब के first form, second form, third form के रेफरेंस में, ठीक है। अब ज़रा ध्यान दीजिए आपके एग्जाम में यहाँ से क्या-क्या दिखाई पड़ता है, हम लोग थोड़ी इसकी चर्चा करें तो आपके एग्जाम में ये तीनों दिखाई देगा, ये तीनों, ये दोनों दिखाई देगा, यानी कि ये पाँच हो गए और इसको इंक्लूड कर दें तो छः, यानी कि इसको बोर्ड को थोड़ा सा क्लीन कर लें हम और क्लीन करके आपको फिर से हम बताते चलें कि आपको एग्ज़ाम में दिखाई क्या-क्या पड़ेगा। तो आपके एग्ज़ाम में दिखाई पड़ेगा वो बी, फिर इज़, am, are, was and were, was and were. ये छह वर्ब आपको दिखाई देंगे, one two three four five and six. ये टोटल छह वर्ब आपको दिखाई देंगे। और इनका कॉन्सेप्ट क्या है कि इन छह में से कोई भी आपको दिखाई दे, कहीं भी आपको दिखाई दे, तो इससे कंफ्यूजन क्यों होता है, आइए थोड़ा सा इसको भी हम लोग डिटेल में समझते चलें। देखिए, हमने आपको पिछले क्लास में बताया था और आप बचपन से जानते भी हैं कि सेंटेंस का फॉर्मेट क्या होता है भाई। तो सेंटेंस का फॉर्मेट होता है subject plus verb plus object, subject plus verb plus object. और फिर इसी को हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि वर्ब के पहले अर्थात वर्ब के लेफ्ट साइड में हम लोग क्या रखते हैं, सब्जेक्ट को रखते हैं। और यहाँ पे यदि किसी pronoun का यूज़ करना हो तो हम लोग यूज़ करेंगे सब्जेक्टिव केस या नोमिनेटिव केस। वर्ब के राइट साइड में या वर्ब के बाद यदि कोई नाउन या pronoun आए तो उसका केस क्या होता है, उसका केस होता है ऑब्जेक्टिव केस या दूसरे शब्दों में कहें एक्यूजेटिव केस। ठीक है, तो यहाँ पे वर्ब के पहले क्या रखा जाता है, सामान्य तौर पे सब्जेक्ट को, वर्ब के बाद किसको रखा जाता है, ऑब्जेक्ट को। ठीक है, अब चलिए इसी के इसी के कारण हम सबों को यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट होता है। कंफ्यूजन क्यों क्रिएट होता है भाई? तो अब देखिए यहाँ पे आपको देखने को क्या मिलता है। अब हम लोगों को देखने को मिलता है कि जो वर्ब बी है इसको हम यहाँ पे सीधा लिख रहे हैं वर्ब बी प्लस, यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं सब्जेक्टिव केस। कौन सा केस? तो हम लोग क्या यूज करेंगे, सब्जेक्टिव केस, सब्जेक्टिव केस। अब ये हो गई फिर से उटपटांग बातें, उल्टी बात हो गई। ये ऐसा हुआ क्यों भाई? जब subject plus verb plus object का एक कॉमन स्ट्रक्चर होता है तो ये कैसे हो गया सर? ये तो वर्ब है और वर्ब के बाद फिर सब्जेक्टिव केस कैसे आ जाएगा? वर्ब के बाद तो आता है ऑब्जेक्टिव केस। यहाँ पे हम सबों को विशेष रूप से ऐसे सभी बच्चों को कंफ्यूजन होगा या हो सकता है जो इंग्लिश में बहुत वीक हो। यही सब रीज़न है कि हम लोग इंग्लिश को नहीं पढ़ते हैं या हम लोगों को इंग्लिश समझ में नहीं आता है। जैसा कि हमने नाउन के क्लास में भी आपको बताया था कि कुछ ऐसे नाउन होते हैं जो दूसरे भाषा से लिए गए हैं, बेसिकली लैटिन वर्ड से लिए गए हैं, और वो english grammar के रूल को फॉलो नहीं करते। लैटिन भाषा से आए हुए ऐसे ढेर सारे वर्ड हैं जो english grammar में शामिल तो हो गए हैं बट वो english grammar के रूल को फॉलो नहीं करते। ये हमने आपको पिछले क्लास में, सॉरी नाउन के क्लास में हमने आपको बताया था। ठीक है, इन द सेम वे आप पूरे इंग्लिश में देखते हैं कि हर जगह एक्सेप्शन भरा होता है।
ठीक है, सही बोल रहे हैं हम। आप थोड़ा सा रियलाइज़ करके देखिए, बिल्कुल सही बोल रहे हैं हम। और अब देखिए, अब फिर से वही कॉन्सेप्ट है, जब ये हमारा कॉमन सा स्ट्रक्चर है कि वर्ब के पहले सब्जेक्ट, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट, तो ये वर्ब बी है, ये भी तो वर्ब है, इस वर्ब के बाद सब्जेक्टिव केस कैसे आ सकता है? यहाँ पे हम में से कुछ बच्चों को जरूर से डाउट होता है। ठीक है, प्रॉब्लम जाती है। ठीक है, तो टेंशन आपको नहीं लेना है, इन सबों को हम एकदम आराम से, एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से, फंडामेंटल लेवल से आपको पढ़ाने का, समझाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए ऐसा होता क्या है और इसको हम लोग कैसे समझते हैं, इसको समझने के लिए हम लोग चलते हैं थोड़ा सा बोर्ड की तरफ। अब देखिए बोर्ड पे आते हैं हम लोग। हमने आपको बताया कि ये जो वर्ब बी है, बी के बाद कौन सा केस आता है, तो यहाँ पे आता है सब्जेक्टिव केस, यही अभी अभी हमने आपको बताया। अब देखिए ये जो वर्ब बी का छः फॉर्म था उनमें से कोई भी कहीं भी लिखा हो, जैसे एक question, it was, it was me, sorry it was me, तो हम यहाँ पे लिखे it was me who, who had done it. अब इस क्वेश्चन में जरा आप ध्यान से देखिए, ये वॉज क्या है, तो हम लोगों को लगता है कि वॉज तो वॉज है। अब ये जो वॉज है ये वर्ब बी का फॉर्म है कि नहीं है? ठीक है, अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था इज, एम, आर, वाज और were, is, am, are, was and were plus B E B, ये छः में से कोई भी आपको दिखाई दे, इसके तुरंत बाद यदि कोई भी आपको यहाँ पे pronoun दिखाई दे, क्या दिखाई पड़े? कोई भी आपको यहाँ पे यदि pronoun दिखाई पड़े तो इस pronoun को कौन से केस में लिखना है? इस pronoun को हम लोग लिखेंगे हमेशा और हमेशा सब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में? सब्जेक्टिव केस में। बात समझ में आई? चलिए तो अब आते हैं यहाँ से हम लोग आगे की ओर। अब ये देखिए मी था, हमने आपको पिछले क्लास में ही बताया था, आज फिर आपको रिपीट कर रहे हैं। जब तक pronoun का क्लास चले, जब तक नरेशन का क्लास चले, वॉइस का क्लास चले, आपको इस pronoun के टेबल को अलग से पेज पे लिख के अपने हाथ में रखना है। ठीक है, एक और समस्या आती है आप सबों के सामने, विद्यार्थियों के सामने। क्या समस्या आती है कि जब आप पढ़ रहे होते हैं तो उस समय आप में से कुछ बच्चे नोट्स बनाना शुरू करते हैं। भाई जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप सबसे पहले इस वीडियो को देख के एकदम आराम से इसको समझिए, नोट्स आप सेकंड टाइम में बना लीजिए। दोनों काम साथ साथ में करते हैं तो कहीं न कहीं आपसे कोई ना कोई कॉन्सेप्ट स्लिप हो ही जाता है, और जब एक भी कॉन्सेप्ट आपसे स्लिप हो जाता है तो फिर थोड़ी सी समस्या आपके साथ आती ही है और आती ही रहेगी।
इसको ठीक करना है तो ठीक करने का एक ही तरीका है, जब हम समझा रहे हैं, जब आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो एकदम कूल माइंड होके, एकदम से कूल माइंड होके, ये वीडियो कहीं जा नहीं रहा है, आपके पास रहेगा, आप इसको जितनी बार चाहें उतनी बार रिपीट करके देख सकते हैं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, फर्स्ट टाइम जब इसको देखेंगे तो फर्स्ट टाइम देख के आराम से सारे कॉन्सेप्ट को समझते चलें और आपको नोट्स बनाना है। आप सेकेंड टाइम इसको देखिए और इसका नोट्स बना लीजिए, आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे और आपके SSC एग्जाम में जितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो भी टॉपिक हम पढ़ाएंगे उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो सारे के सारे क्वेश्चन आपसे बनेंगे, ठीक है। चलिए, तो अब ये देखिए मी, मी कौन से फैमिली का मेंबर है? आई फैमिली का। आई, माई, माइन, मी। तो मी था ऑब्जेक्टिव केस में, इसका सब्जेक्टिव केस क्या होता है? आई होता है। तो हम लोग यहाँ मी की जगह क्या लिखेंगे? यहाँ हम लोग लिखेंगे आई को। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा, आई जहाँ कहीं भी लिखा जाए, ये आई ऐसा वाला नहीं लिखते हम लोग, स्मॉल आई का यूज़ नहीं करते। आई का हिंदी मीनिंग कहीं भी मैं के अर्थ में हो, आई का हिंदी मीनिंग कहीं भी मैं हो, तो उसको आप सेंटेंस के बिगिनिंग में लिखिए, मिडिल में लिखिए या एंडिंग में लिखिए, चाहे जहाँ कहीं भी लिखेंगे, लेकिन आई कभी इस फॉर्मेट में नहीं लिखा जाएगा। इसका करेक्ट फॉर्म कैसे लिखेंगे हम लोग? ऐसे कैपिटल लेटर में, ठीक है। तो ऐसे बच्चे जो हिंदी मीडियम से थे या जिनकी इंग्लिश बहुत वीक थी, उनका ये डाउट भी क्लियर हो गया। ये सारी बातें हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आपके SSC एग्जाम में डिस्क्रिप्टिव का पेपर भी होता है और डिस्क्रिप्टिव में आपको हाथ से सब कुछ लिखना होता है और आपकी हैबिट ऐसी वाली बनी होती है। कुछ इंग्लिश मीडियम में पढ़ने वाले बच्चों की भी कुछ की रेयर केस में ऐसी हैबिट होती है, कहीं कहीं ऐसे छोटा आई आप लिख के निकल जाते हैं। तो चूँकि हम सबों को फाइनल सिलेक्शन लेना है, फाइनली सेलेक्ट होना है, तो डिस्क्रिप्टिव के पेपर को आपको क्वालिफाई करना होता है। तो डिस्क्रिप्टिव का आपका जो 100 नंबर का पेपर होता है उसमें आप इस तरीके की भूल को कभी भी नहीं करेंगे, इसका विशेष रूप से ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हुआ। अब आइए इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन को बनाने का, सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ क्वेश्चन इस पैटर्न पे बेस्ड हैं हमारे पास। चलिए, तो यहाँ से हम लोग आ गए कुछ क्वेश्चन की तरफ। तो आइए क्वेश्चन यहाँ आपको दिख रहा है, इन क्वेश्चन को हम लोग साथ साथ सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए इट वॉज मी, तो मी को हम क्या कर दें, मी के जगह हम क्या लिखेंगे, तो मी को हम कन्वर्ट कर देंगे आई में। क्यों करेंगे, क्योंकि मी है ऑब्जेक्टिव केस और ये, आ, ये जो वर्ब है आपका ये है वर्ब बी का पार्ट, तो बी के बाद क्या आता है, सब्जेक्टिव केस, तो मी को कन्वर्ट कर दिए आई में। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। अब देखिए अगला कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ पे कई कॉन्सेप्ट को हम लोग एक साथ इकट्ठा सीखते हैं। अगला कॉन्सेप्ट है <clears throat> कि हमारा एक वर्ब होता है let, L E T let. ये देखिए एक ऐसा वर्ब है जिसके बाद यहाँ पे लिखा जाता है सब्जेक्ट। क्या लिखा जाता है? सब्जेक्ट लिखा जाता है, ठीक है। ये क्या है? ये वर्ब है और इसके बाद यहाँ सब्जेक्ट लिखा जाता है, बट ये जो सब्जेक्ट यहाँ लिखा जाता है वो रहता है कौन से केस में? तो ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में रहता है ये? ऑब्जेक्टिव केस में। देखिए ये सारे कंफ्यूजन वाले सेक्शन हम लोग यहाँ पे डील कर रहे हैं। कौन से? कंफ्यूजन से भरे हुए सेक्शन को हम लोग यहाँ पे डील कर रहे हैं। तो इनको एकदम कूल होके समझना है, कैसे होता है कैसे नहीं होता है, ताकि हमारे एग्ज़ाम में जब इनमें से किसी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो हम लोग उसको एकदम आराम से सॉल्व करें और अपना सिलेक्शन तय करवा सकें, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। अब इसको थोड़ा हम बोर्ड के माध्यम से आपको समझाना शुरू करते हैं। तो आइए हम लोग चलते हैं आगे। देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है, let but except, let but except and preposition, and preposition, let but except and preposition. और हमें लगता है कि शायद इसका कलर, अ, आपको दिखने में थोड़ा सा परेशानी खड़ा कर सकता है, इसलिए आइए हम इसको एक बार फिर से लिखने का प्रयास करते हैं। तो इनका कॉन्सेप्ट है let but except, except and preposition, and preposition. ये जो चार वर्ड आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, इनमें से कोई भी कहीं भी किसी भी सेंटेंस में प्रेजेंट हो, इनके तुरंत बाद यदि कोई भी pronoun लिखा जाए, क्या लिखा जाए? pronoun लिखा जाए, तो ये pronoun लिखा जाएगा ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में? तो ये लिखा जाएगा ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में लिखा जाएगा ये? तो ये लिखा जाएगा ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में? ऑब्जेक्टिव केस में। आइए इनको हम लोग एग्जाम्पल के माध्यम से वन बाय वन करके सीखना समझना शुरू करें। तो सबसे पहले जैसे हम कहते हैं मुझे पढ़ने दो, एक एग्जाम्पल लेते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में मुझे, मुझे पढ़ने दो, पढ़ने दो, मुझे पढ़ने दो।
तो देखिए इसका इंग्लिश हम लोग क्या क्या बनाते हैं, ट्रांसलेट अगर इसको हम लोग इंग्लिश में करें तो इसका ट्रांसलेटेड फॉर्म क्या होगा, तो ट्रांसलेशन होता है लेट मी रीड। उसे खेलने दो तो हम लोग क्या लिखते हैं, लेट हिम प्ले। अब इसको ज़रा आप ठीक से समझिए, ध्यान से समझिए। हम आपको जब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ा रहे थे तब भी इस तरीके की बातें हमने आपके साथ की थी, अभी भी हम आपके साथ इस बात को यहाँ पे रख रहे हैं। ये क्या है, वर्ब है। ये क्या है, वर्ब है। और जब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट हमने आपको पढ़ाना शुरू किया था तब हमने आपको बताया था कि किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करने में यदि आपको प्रॉब्लम होती है तो आप वहाँ पे जाएंगे और सबसे पहले ढूंढ लेंगे वर्ब को। और वर्ब हम सब लोग, चाहे हमारी आपकी इंग्लिश अच्छी हो या कमज़ोर हो, वीक हो, ख़राब हो, कोई कैसी भी हो, वर्ब तो हम लोग पहचान ही लेते हैं। इस वर्ब के साथ हमने आपको बताया था कि अटैच कर देना है वॉट या हु। क्या अटैच करना है, वॉट या हु। इसका जो और, अ, वर्ब के साथ वॉट या हु अटैच करके आपको क्वेश्चन पूछना होता है और इस क्वेश्चन का जो आंसर आता है, जो आंसर मिलता है वही होता है आपका सब्जेक्ट। जैसे यहाँ पे हु प्ले, कौन खेलता है भाई, तो ही खेलता है। हु रीड, कौन पढ़ता है, आई पढ़ता है, ठीक है। अब देखिए तो ये जो है ये क्या है, ये है हमारा सब्जेक्ट, इस काम का करने वाला डूअर। तो हमने आपको जब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पढ़ाया था तब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के फर्स्ट लेक्चर में या सेकंड लेक्चर में हमने आपको बताया था कि, अ, सब्जेक्ट को कैसे आइडेंटिफाई करें और आइडेंटिफाई करने के, अ, कई तरीके हमने आपको बताए थे, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के संभवतः फर्स्ट लेक्चर में ही हमने आपको ये सारी बातें बताई थी। सब्जेक्ट को बड़े से बड़े सेंटेंस में कैसे हम लोग आसानी से पहचानेंगे, छोटे सेंटेंस में, बड़े सेंटेंस में यदि कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो कैसे पहचानेंगे, लिविंग है नॉन लिविंग है तो कैसे पहचानेंगे, ठीक है। ये सारी बातें हमने आपको बताई थी। ऑब्जेक्ट को कैसे पहचानेंगे, इन सबों पे हम लोगों ने डिटेल में सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के लेक्चर में चर्चा किया था, ठीक है। तो उसी कड़ी को यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ाते हैं और फिर वहाँ पे हमने आपको फॉर्म्स ऑफ सब्जेक्ट भी बताए थे कि सब्जेक्ट किसको किसको कहते हैं, कितने तरीके के सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। तो, अ, यदि आप में से किसी बच्चे को वहाँ पे प्रॉब्लम हो तो आप हमारे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के वीडियो को भी जाके देख सकते हैं। अ, ये सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे आपके, अ, यूट्यूब चैनल Competition Community के प्लेलिस्ट में आप जाएंगे, वहाँ पे जनरल इंग्लिश का जो सेक्शन है प्लेलिस्ट में आप उसमें जाएंगे, इंग्लिश के सारे वीडियोस अब तक हमने जितने भी वीडियो आपको यहाँ पे डिलीवर किए हैं ये सारे वीडियोस आपको वहाँ पे इकट्ठा मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इस काम का, इस काम को करने वाला कौन है, ये है। तो ये अगर इसका सब्जेक्टिव फॉर्म हम लोग लिखते तो क्या होता, आई। यहाँ पे इस प्ले काम को करने वाला कौन है, ये। तो इसका अगर सब्जेक्टिव के हम लोग लिखते तो क्या लिखते, ही। लेकिन क्यों नहीं लिख पा रहे हैं, Due to presence of let, due to presence of let, let की उपस्थिति के कारण, लेट के होने के कारण, इसके होने के कारण हम लोग यहाँ पे क्या लिखते हैं? ऑब्जेक्टिव केस लिखते हैं। यहाँ पे हम लोग सब्जेक्टिव केस का यूज नहीं करते हैं। बात समझ में आई? चलिए अब इसके बाद यहाँ से आगे बढ़ते हैं, लेट के आगे चलते हैं, बट की तरफ, एक्सेप्ट की तरफ। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज में। अब देखिए ये जो बट है, बी यू टी बट, तो बट के कहानी को थोड़ा हम लोग ठीक से समझने का प्रयास करें। ये देखिए ये जो बट है, ये जो बट है, बट का यूज सेंटेंस में दो तरीके से होता है। एक कंजक्शन के रूप में, जिसको आप बचपन से जानते हैं। दो अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाले सेंटेंसेस को कनेक्ट करने का काम करता है ये बट, ठीक है। बट का यूज प्रेपोजिशन के रूप में भी होता है। किस रूप में? प्रेपोजिशन के रूप में भी होता है। कैसे होता है इसको थोड़ा हम लोग समझें। बट का यूज प्रेपोजिशन के रूप में कैसे हो जाता है भाई? एक ही वर्ड कई पार्ट्स ऑफ स्पीच का रोल प्ले करता है, हिंदी ग्रामर में भी, english grammar में भी और दुनिया के सभी ग्रामर में, ठीक है। जैसे एक छोटा सा हम लोग एग्जाम्पल लें, चेहरा, ठीक है। तो चेहरा का इंग्लिश क्या होता है? फेस, ठीक है। और, अ, उससे भी आसान सा एग्जाम्पल लेने का हम लोग प्रयास करें तो हिंदी में हम लोग क्या लेते हैं? सोना। हिंदी में सोना। अब सोना का इंग्लिश क्या होता है? एक इंग्लिश होता है गोल्ड। सोना का दूसरा इंग्लिश क्या होता है भाई? स्लिप। अब ये जो स्लिप है ये क्या है? वर्ब है। गोल्ड है ये क्या है? नाउन है। ये बात तो आप ज़रूर से समझ पा रहे होंगे, एकदम आसान है जिसको आप बचपन से जानते हैं। अब देखिए हिंदी में ये दोनों क्या है? सेम है, लेकिन दोनों की इंग्लिश क्या हो गई? अलग हो गई। In the same way English में भी ऐसा ही होता है और दुनिया के सभी भाषाओं में ऐसा ही होता है। इसीलिए लोग लैंग्वेज पढ़ने से कतराते हैं, लोगों को लैंग्वेज ठीक से समझ में नहीं आती, ठीक है। तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बट का हिंदी मीनिंग यदि लेकिन हो, बट का हिंदी मीनिंग यदि लेकिन हो, क्या हो? बट का हिंदी मीनिंग यदि लेकिन हो, लेकिन हो तो ये काम करता है कंजक्शन का। किसका? कंजक्शन का। ये किसका काम करेगा? तो ये काम करता है कंजक्शन का। लेकिन बट का हिंदी मीनिंग हो ले, आ, के सिवाय, के सिवाय, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त, को छोड़कर, को छोड़कर, ऐसा यदि इसका हिंदी मीनिंग निकलता है तो ये काम करता है प्रेपोजिशन का। किसका काम करता है? तो यही काम करता है प्रेपोजिशन का। किसका काम करता है ये? प्रेपोजिशन का। और देखिए ये जो को छोड़कर लिखा हुआ है इसका इंग्लिश क्या होता है, तो इसी का दूसरा इंग्लिश फॉर्मेट क्या होता है भाई? तो एक्सेप्ट होता है। होता है कि नहीं होता है? ठीक है, बिल्कुल होता है। तो ऐसे बच्चे जो एक्सेप्ट का मीनिंग नहीं जानते हैं या जिनको मेरी बात पे भरोसा नहीं हो, एक बार आप गूगल में जाके या किसी भी डिक्शनरी में जाके इसका English to Hindi meaning check कर लेना भाई, ठीक है, भरोसा हो जाएगा। क्योंकि भरोसा का होना, कायम रहना ये बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। बट पे भी यदि आप में से किसी बच्चे को डाउट हो तो आप आ, कोई भी डिक्शनरी यूज़ कर लेना, ऑनलाइन ऑफलाइन कोई भी, हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी कोई भी। और बट को भी आप चेक कर सकते हैं। बट कभी प्रेपोजिशन का काम करता है, कभी कंजक्शन का काम करता है। एक ही वर्ड कई पार्ट्स ऑफ स्पीच का रोल प्ले करता है, जैसे while, W H I L E while, ठीक है, वो एडजेक्टिव भी है, एडवर्ब भी है, प्रेपोजिशन भी है, कंजक्शन भी है, ठीक है, बात समझ में आ रहा है। तो ऐसे एक ही वर्ड कई पार्ट्स ऑफ स्पीच के रोल प्ले करते रहते हैं और जब वो अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच का रोल प्ले करता है तो चूँकि हम लोग उसको ठीक से समझने का प्रयास नहीं करते हैं या हम लोगों के पास उसकी डीप नॉलेज नहीं होती है, इसलिए हम लोगों को वो परेशान करता है। और जिस पे हम लोग या जिसका उस वर्ड का जो फॉर्म हम लोग बचपन से जान रहे होते हैं, पहले से हम लोगों के माइंड में होता है, उस फॉर्मेट को यूज़ किया जाए तो वहाँ पे हम लोग स्मूथ होते हैं, आसान होते हैं। लेकिन जैसे ही अगला पार्ट्स ऑफ स्पीच उसका यूज़ कर लिया जाए, जहाँ पे उसका मीनिंग चेंज कर जाता है, ग्रामर के कॉन्सेप्ट एंड रूल्स उसके चेंज कर जाते हैं, वहाँ पे हम लोग परेशान हो जाते हैं, ठीक है। तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम सब लोग अपने कॉन्सेप्ट को इम्प्रूव करेंगे, ठीक है, और इसके लिए हम हमेशा आपके साथ खड़े हैं, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो हम आपको ये सिखा रहे थे कि let but except and preposition. तो ग्रामर का कॉन्सेप्ट है कि यदि प्रेपोजिशन के बाद कोई भी नाउन या pronoun आए तो वो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है। इसकी चर्चा हमने आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के लेक्चर में भी की थी, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं यहाँ पे एक बार फिर से। तो हमने आपको बताया कि बट का हिंदी मीनिंग लेकिन होगा तो वो काम करेगा कंजक्शन का, और जब वो कंजक्शन का काम करेगा तो उसके बाद सब्जेक्टिव केस भी आ सकता है, ऑब्जेक्टिव केस भी आ सकता है, बट जनरली आता है सब्जेक्टिव केस, क्योंकि कंजक्शन दो सेंटेंस को कनेक्ट करता है। देखिए बट के बाद यहाँ पे कोई भी आपको नाउन या pronoun लिखना हो या लिखा गया हो ठीक है, इसके तुरंत आगे यहाँ पे यदि कोई वर्ब प्रेजेंट हो, ये यदि उपस्थित हो, तो हम लोग इसको लिखते हैं सब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में लिखेंगे? तो इसको हम लोग लिखेंगे सब्जेक्टिव केस में। लेकिन यदि बट के तुरंत बाद यहाँ पे कोई नाउन या pronoun लिखा गया हो या लिखा जाना हो, यदि इनके तुरंत बाद यहाँ पे कोई भी वर्ब उपस्थित नहीं हो, तो हम लोग इसको लिखेंगे ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में लिखेंगे? तो इसी को हम लोग लिखेंगे ऑब्जेक्टिव केस में। देखिए, इसके तुरंत पहले हमने आपको बताया था कि बट का हिंदी मीनिंग निकले लेकिन, तो वो काम करेगा कंजक्शन का। जब वो काम करेगा कंजक्शन का तो उसके बाद सब्जेक्टिव केस आता है, ठीक है, क्योंकि कंजक्शन दो सेंटेंस को कनेक्ट करने का, जोड़ने का काम करता है। अब कंजक्शन चूंकि दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करने का काम करता है और सेंटेंस का फॉर्मेट क्या होता है, subject plus verb plus object, इसलिए उस कंडीशन में वहाँ पे सब्जेक्टिव केस हम लोग यूज़ करेंगे। और बट का हिंदी मीनिंग यदि निकलेगा के सिवाय के अतिरिक्त को छोड़कर, अर्थात एक्सेप्ट के केस में, तो वही काम करता है प्रेपोजिशन का, और जब वो प्रेपोजिशन का काम करता है तो उसके बाद हम लोग यूज़ करते हैं ऑब्जेक्टिव केस। हमने आपको यही बताया, ठीक है। अब देखिए, यदि हम उसका हिंदी मीनिंग नहीं निकाल पाते, चूँकि एग्जाम में हमारे आपके पास टाइम बहुत कम होता है, वहाँ पे हमारे पास इतना टाइम होता ही नहीं कि हम उसका हिंदी मीनिंग निकाल पाएँ, बहुत ज़्यादा सोच समझ पाएँ, तो उसके लिए भी हम आपको ये कॉन्सेप्ट बता रहे हैं कि यदि आपको कहीं भी बट दिखाई दे, बट के तुरंत बाद यदि कोई भी नाउन या pronoun आपको दिखाई दे, इसके तुरंत बाद आप चेक कीजिए क्या इसके बाद, इसके तुरंत बाद वर्ब है, हाँ या ना। यदि है तो यहाँ लिखेंगे हम लोग सब्जेक्टिव केस, और बट या, यहाँ पे बट आपको दिखाई दे, इसके तुरंत बाद कोई भी नाउन या pronoun हो, इस नाउन या pronoun के तुरंत बाद यदि कोई भी वर्ब उपस्थित नहीं हो तो यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे ऑब्जेक्टिव केस। बात समझ में आई? चलिए अब इनका एक एग्जाम्पल ले हम लोग, यूं ही बात समझ में आती नहीं है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, every one was willing, willing to, to go there but I, ठीक है। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, every one but, but me was willing, willing to, to go there. आप जरा ध्यान से देखिए, इन दोनों ही सेंटेंसेस में हम लोगों ने क्या यूज़ किया है, तो इन दोनों ही सेंटेंसेस में हम लोगों ने यूज़ किया है बट का। आप देखिए इन दोनों ही सेंटेंस में आपको बट दिखाई दे रहा है, और बट के तुरंत बाद देखिए ये क्या है, तो ये है pronoun.
बट के तुरंत बाद ये क्या है? pronoun. तो हमने आपको क्या कहा, यदि आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो सिंपली आप देखेंगे कि बट के तुरंत बाद यहाँ जो भी नाउन या pronoun लिखा हुआ है इसके आगे कोई वर्ब उपस्थित है या नहीं। तो ऊपर वाले केस में देखिए यहाँ वर्ब उपस्थित है, यहाँ कोई वर्ब है नहीं है। तो यदि कोई वर्ब उपस्थित नहीं हो तो हम लोग यहाँ कौन सा केस यूज करेंगे? ऑब्जेक्टिव केस। तो ऑब्जेक्टिव केस के लिए हम लोग क्या करेंगे, आई को परिवर्तित कर देंगे मी में, आई को चेंज करेंगे, रिप्लेस करेंगे किससे? मी से। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। सेकंड वाले क्वेश्चन में देखिए बट के तुरंत बाद क्या लगा हुआ है? मी। मी क्या है? pronoun है। इसके आगे चेक कीजिए ये वर्ब है या नहीं, तो भाई ये तो वर्ब है। अब चूंकि इस बट के बाद यहाँ pronoun आया, pronoun के तुरंत बाद वर्ब प्रेजेंट है, उपस्थित है, तो यहाँ जो भी नाउन या pronoun आएगा उसको हम लोग किसमें लिखेंगे? सब्जेक्टिव में। तो मी की जगह हमें क्या लिखना होगा? आई। बात समझ में आई? आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। ठीक है, चलिए, तो ये था बट का कहानी। और बट के अलावा जो एक्सेप्ट है E X C E P T, उसका कोई एक्सेप्शन नहीं है, उसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। आपको एक्सेप्ट कहीं भी दिखाई दे, एक्सेप्ट के तुरंत बाद कहीं भी कोई भी नाउन या pronoun हो उसको हम लोग सिंपली रखते हैं। कहाँ पे रखते हैं? ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में? ऑब्जेक्टिव केस में रखते हैं। ठीक है, चलिए अब बात आती है प्रेपोजिशन की। किसकी? प्रेपोजिशन की। तो प्रेपोजिशन का सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि कहीं भी कोई भी प्रेपोजिशन हो, कहीं भी कोई भी प्रेपोजिशन हो, प्रेपोजिशन का मतलब आपको पूरा रट्टा नहीं मारना है। ठीक है, आपके दिमाग में सारे के सारे प्रेपोजिशन नहीं होने चाहिए। आपके एग्जाम में जो जनरली यूज किया जाता है वो होता है of, in, on, upon, about, etcetera, एकदम सिंपल वाले जिसको आप बचपन से जानते हैं। और इसी कड़ी में बिटवीन भी है, ये बिटवीन भी इसी का पार्ट है, बिटवीन भी प्रेपोजिशन है। बिटवीन का मीनिंग क्या होता है? दो के बीच में। जैसे राम और मोहन के बीच में इन दोनों की माँ खड़ी हो, मान लो एक स्त्री हो और उनके दो पुत्र हों, एक महिला है उनके दो पुत्र हैं। ठीक है, एक है राम और दूसरा है लखन। ठीक है, मेरे दो अनमोल रतन, एक है राम तो दूसरा लखन। ठीक है, तो चलिए राम और लखन दोनों की माँ हैं, तो इधर राम खड़े हैं और इधर लखन खड़े, दोनों के बीच में इनकी माँ खड़ी है भाई। ठीक है, तो मदर कहाँ है? ये राम और लखन के बीच में।
ठीक है, इन द सेम वे तो ये बिटवीन क्या है, ये बिटवीन एक प्रेपोजिशन है। तो कोई भी प्रेपोजिशन हो, किसी भी प्रेपोजिशन के बाद यदि कहीं भी कोई भी नाउन या pronoun आए तो उसका केस रखा जाता है ऑब्जेक्टिव। कौन सा? ऑब्जेक्टिव। अब नाउन जो होते हैं उसका यूज सब्जेक्टिव केस में और ऑब्जेक्टिव केस में दोनों ही केस में समान रूप से होता है। आइए इसको भी एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। जैसे राम किल्ड हिम, ठीक है। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, ही किल्ड राम। देखिए ये जो राम है क्या है? नाउन है। ये राम क्या है? नाउन है। इसमें तो आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए ये दोनों ही सेंटेंस में यहाँ पे ये क्या है, तो ये है वर्ब, ये क्या है, तो ये है वर्ब, ठीक है। आप इनका कलर थोड़ा सा चेंज करते हैं। ये जो पहला वाला राम है इसका केस कौन सा है, तो इसका केस है सब्जेक्टिव, क्योंकि ये वर्ब के पहले है। ये वर्ब के बाद है, इसका केस कौन सा है, ऑब्जेक्टिव, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो नाउन का प्रयोग सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों ही केस में होता है, लेकिन pronoun के दोनों केस अलग-अलग होते हैं। pronoun के दोनों केस अलग-अलग होते हैं। बट pronoun के टेबल में हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि यू का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों एक है, सेम है। इट का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों सेम है, एक ही है, ठीक है। उसमें कैसे आप अंतर स्पष्ट करते हैं, ये सारी बातें हमने आपको बताई थी। पॉसेसिव pronoun, पॉसेसिव एडजेक्टिव में भी कैसे डिफरेंस है हम लोग समझेंगे, ये सारी बातें हमने आपको pronoun के फर्स्ट लेक्चर में बताया है, ठीक है। चलिए तो अब इनका एक एग्जाम्पल लें, जैसे he was, he was telling something, he was telling something about, about. अब इस अबाउट के बाद हम यहाँ लिखते हैं सी। अब देखिए जरा आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, ये अबाउट क्या है, तो ये है प्रेपोजिशन। ये क्या है, ये है प्रेपोजिशन। अब प्रेपोजिशन के बाद ये क्या है, pronoun. ये कौन से केस में लिखा गया है, तो ये है सब्जेक्टिव केस, ये सी फैमिली का मेंबर है। तो प्रेपोजिशन के बाद कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस। तो हम लोग क्या करेंगे, इस सी को चेंज कर देंगे ऑब्जेक्टिव केस। सी का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, हर।
बात समझ में आ गई। आइए अब इन सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड, तो अभी अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, let, but, except and preposition plus objective case. Between भी क्या है, प्रेपोजिशन है, बिटवीन के बाद भी क्या आएगा, ऑब्जेक्टिव केस ही आएगा। तो आइए अब इन सभी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं और ये सारे वही क्वेश्चन होंगे जो आपके SSC एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछे गए। तो सबसे पहले शुरुआत हम लोग करते हैं बिटवीन से। यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में बिटवीन यू एंड आई, ये देखिए बिटवीन क्या है, प्रेपोजिशन, तो यू, यू सब्जेक्टिव में भी होता है ऑब्जेक्टिव में भी होता है, तो यू पे तो कहीं कोई डाउट क्रिएट ही नहीं होगा, ठीक है। अब बचा क्या, आई, तो बिटवीन क्या था, प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के बाद क्या आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है। तो आई को हम लोग किसमें कन्वर्ट करेंगे, आई की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, तो हम लोग इसको चेंज कर देंगे मी में, बिटवीन यू एंड मी, ठीक है, बिटवीन यू एंड मी। अब आप में से कुछ बच्चों का, अ, डाउट हो सकता है कि सर इस ही को भी हिम में कन्वर्ट करना चाहिए था। भाई बिटवीन यू एंड मी, हमारे और तुम्हारे बीच में, मेरे और तुम्हारे बीच में, he probably won't come at all, हमारे तुम्हारे बीच में वो बिल्कुल भी जरा सा भी नहीं आएगा, हस्तक्षेप नहीं करेगा। तो यहाँ से ये सेंटेंस ही अलग है, तो ये जो दूसरा सेंटेंस है उस सेंटेंस का ये सब्जेक्ट है। बात समझ में आया? तो <coughs> तो चूंकि ये सेकंड वाले सेंटेंस का सब्जेक्ट है इसलिए ही को रखा गया सब्जेक्टिव केस में, ये ही वाला पार्ट करेक्ट है। यहाँ पे हम लोग हिम का यूज नहीं करेंगे, ठीक है, केवल आई को चेंज करेंगे मी में, तो आई को रिप्लेस कर देंगे मी से। नेक्स्ट बोर्ड को क्लीन करते हैं, चलते हैं आगे हम लोग अगले क्वेश्चन में। अब देखिए यहाँ से हम लोग को कुछ और चीज़ें भी पढ़नी है। 1 2 3 2 3 1, जैसा कि pronoun के फर्स्ट लेक्चर में हमने आपको बताया था और आप सब लोग बचपन से भी जानते हैं कि pronoun के कितने केस होते हैं, personal pronoun के कितने पर्सन होते हैं। तो personal pronoun के जो केस हैं वो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, subjective case, possessive case, objective case. Possessive case में दो टाइप के थे, possessive adjective and possessive pronoun, ठीक है। अब जो पर्सन थे, first person, second person, third person, ठीक है। personal pronoun में कितने पर्सन होते हैं, तो तीन पर्सन होते हैं, first person, second person and third person, ठीक है। तो फर्स्ट पर्सन कौन कौन सा था भाई, तो फर्स्ट पर्सन कौन सा था, फर्स्ट पर्सन कौन सा था? तो फर्स्ट पर्सन होता है आई और वी, यानी कि पूरा आई फैमिली, न कि word I. I, my, mine, me, we, our, ours, us, ठीक है, ये दोनों क्या है? फर्स्ट पर्सन। ये यू क्या है? सेकंड पर्सन। और इन तीनों वर्ड को छोड़ के बाकी दुनिया के जितने भी pronoun है या नाउन है, सब के सब क्या है? सब के सब कहलाते हैं थर्ड पर्सन, ठीक है। अब इनका कॉन्सेप्ट ये है कि यदि एक से ज़्यादा पर्सन एक साथ आए, यदि एक से ज़्यादा पर्सन एक साथ आए, एक से ज़्यादा पर्सन एक साथ लिखना पड़े या लिखा जाए, तो उनका सीक्वेंस ये दोनों ही होता है और दोनों ही करेक्ट है। अब दोनों में क्या डिफरेंस है हम लोग कैसे समझें कि हमें ये वाला फॉर्मेट यूज़ करना है, अर्थात दो तीन एक यूज़ करना है, second person, third person, first person, या वन टू थ्री यूज़ करना है। वन टू थ्री सब कुछ फ्री वाला यूज़ करना है, कैसे इसको हम लोग सीखें। अब देखिए सेंटेंस यहाँ पे ग्रामर हम लोगों को कहता है कि यदि सेंटेंस का जो टोन है वो पॉजिटिव हो। पॉजिटिव कैसे हो भाई? जिसमें प्यार मोहब्बत की बातें की गई हो, ठीक है, हंसना खेलना कूदना समर्थन करना, प्यार मोहब्बत वाली बातें हों, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? उसको हम लोग कहेंगे कि सेंटेंस का टोन है पॉजिटिव। तो जब सेंटेंस का टोन रहेगा पॉजिटिव तो उसको हम लोग यूज़ करेंगे टू थ्री वन में, ठीक है। लेकिन सेंटेंस का टोन यदि नेगेटिव हो, अब नेगेटिव कैसे हो? तो जब प्यार मोहब्बत की बातें नहीं की जाए, जिसमें नफ़रत की बातें की जाए, जैसे अभी हाल फिलहाल में आपने सुना कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब पंजाब जा रहे थे तो कुछ दिक्कतें उनके साथ आई, ठीक है। तो जिसमें कुछ लोगों ने, बीजेपी वालों ने अपने तरफ से बातें की, कांग्रेस वालों ने अपने तरफ से बातें की, ठीक है। तो मान लीजिए कि उनको, अ, उनका मर्डर करने का किसी का प्लान रहा हो, ठीक है, षड्यंत्र इस तरीके का रहा हो, ये अच्छी बात है कि वो निष्फल हो गया हो, ठीक है। लेकिन इस तरीके की यदि बातें हैं तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? नेगेटिव कहेंगे। मान लीजिए कि हम कहें you, you, uh, Mohan, Mohan and I are, are going to rob S B I, are going, going to rob S B I, S B I यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। मान लीजिए कि जो तीनों हैं, तीनों मिलके आज जा रहे हों स्टेट बैंक को लूटने, ये यू जा रहा है, मोहन जा रहा है और आई जा रहा है, ठीक है। अब बताइए स्टेट बैंक को लूटना, अ, इसको हम लोग क्या मानेंगे, पॉजिटिव माने या नेगेटिव माने? तो चूंकि ये लीगल काम नहीं है इसलिए हम लोग इसको मानेंगे इलीगल। इलीगल हो गया तो ये हो गया नेगेटिव, नेगेटिव हो गया। तो अभी देखिए इसका सीक्वेंस क्या है, ये टू है, ये थ्री है और ये वन है। तो टू थ्री वन हम लोग तब यूज़ करते हैं जब सेंटेंस पॉजिटिव होता, मतलब ये तीनों यदि स्टेट बैंक में पैसा जमा करने जा रहे होते तो हम लोग इसको अफर्मेटिव मानते, इसका टोन हम लोग पॉजिटिव मानते और टू थ्री वन इसका सीक्वेंस सही होता। लेकिन चूंकि ये जो गिवन सेंटेंस है इसमें ये लोग जा रहे हैं स्टेट बैंक को लूटने। तो स्टेट बैंक को लूटना क्या हो गया, नेगेटिव टोन हो गया। जैसे ही ये नेगेटिव टोन हो गया तो अब हमको या हम लोगों को यहाँ पे कौन सा टोन यूज़ करना होगा, कौन सा सीक्वेंस यूज़ करना होगा, वन टू थ्री। यानी यहाँ पे यू मोहन एंड आई की जगह हमें यूज़ क्या करना पड़ेगा, तो हमें यूज़ करना होगा या यूज़ करना पड़ेगा इसकी जगह हमें आई मोहन एंड यू, उसके आगे are going to rob SBI. बात समझ में आ रही है? तो ये था इनका कहानी। अब इन सबों का मिला जुला क्वेश्चन हम लोग आगे चलते हैं और सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। यहाँ आगे स्लाइड में आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिनमें अब तक यहाँ तक हम लोगों ने जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़े इन सबों का मिला जुला कॉन्सेप्ट और मिले जुले कॉन्सेप्ट पर आधारित आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ेंगे। तो आइए इस क्वेश्चन का फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लें और जल्दी से इनको एक बार सॉल्व करने का खुद से प्रयास कीजिए। चलिए अब आइए यहाँ पे हम लोग पढ़ना शुरू करें। Look at this video clip in which I, my friend and you are enjoying a boat ride. ये तीन लोग मिलके, ये कौन कौन से लोग हैं, ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है। तो ये वन टू थ्री, ये तीन लोग हो गए। ये वन टू थ्री पर्सन का हम सीक्वेंस नहीं लिख रहे हैं, ठीक है। अब पर्सन का जरा सीक्वेंस लिख लें हम। तो पर्सन का इसका सीक्वेंस देखिए क्या है। आई कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन, माय फ्रेंड, चर्चा हो रही है माय फ्रेंड की, ये हो गया, सॉरी ये हो गया थर्ड पर्सन, ये हो गया थर्ड पर्सन, और ये यू कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन, ठीक है। अब चूंकि ये सब लोग क्या कर रहे हैं, बोट राइडिंग जो है उसका आनंद ले रहे हैं, खेल कूद रहे हैं, मतलब प्यार मोहब्बत वाली बातें चल रही है इधर। तो इसमें इसके टोन को हम लोग कैसा मानेंगे, पॉजिटिव मानेंगे। तो पॉजिटिव या अफर्मेटिव टोन हो तो इसका सीक्वेंस क्या होता है, तो इसका सीक्वेंस होता है two three one. That is इस सेंटेंस में हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा, you my friend and I. चलिए ऑप्शन देख ले, you my friend and I, that is option number A, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में आइए हम लोग यहाँ पे पढ़ना शुरू करेंगे बिंग। अब देखिए बिंग का क्या कॉन्सेप्ट है, इसको थोड़ा सा हम लोग सीखें। बिंग का क्या कॉन्सेप्ट है, आइए इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे सीखना शुरू करें। तो बिंग का कॉन्सेप्ट है कि यदि किसी भी सेंटेंस की शुरुआत बिंग से हो, किसी भी सेंटेंस की शुरुआत यदि बिंग से हो, किससे हो, बिंग से, और उस बिंग का यूज किया जाए सेंटेंस में नेचुरल हैपनिंग्स के रेस्पेक्ट में। नेचुरल हैपनिंग्स यानी कि प्राकृतिक घटनाओं के रेफरेंस में। अब नेचुरल हैपनिंग्स हम लोग मानते किसको हैं, यहाँ पे बहुत बड़ा कंफ्यूजन है हमारे यहाँ।
क्या कन्फ्यूजन है भाई? तो हम लोग धूप को, बारिश को, इन्हीं चीज़ों को मान लेते हैं कि ये क्या है, तो नेचुरल हैपनिंग्स है। ठीक है, आप एक गाना भी सुने थे, चाँद सितारे फूल और खुशबू, बाकी आपको याद ही है। तो ये जो चाँद सितारे फूल और खुशबू है, हमारा आपका जो माइंडसेट है या जो कॉमन ह्यूमन बीइंग का माइंडसेट है वो यहीं तक सीमित है। नेचुरल हैपनिंग्स का मतलब चाँद सितारे फूल और खुशबू, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब जरा आप ध्यान दीजिए, ये जो संडे मंडे है, हम यहाँ लिख रहे हैं, ये देखिए जो संडे है मंडे है, ठीक है, संडे मंडे ये जो टाइम है, हम लोग कहते हैं कि टाइम रुकता नहीं, बात सही है, टाइम तो भाई चलता ही रहता है। तो जो टाइम है, आ, ये जो मंथ है, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई वगैरह वगैरह, ठीक है। तो जैसे मान लो कि हम एक महीने का नाम यहाँ लिख रहे हैं जुलाई। अब आप ज़रा देखिए ये हमारे आपके कंट्रोल में है क्या? हम लोग नेचुरल हैपनिंग्स किसको कहते हैं, आइए सबसे पहले इसी को सीखें, क्योंकि इन सबों को लेकर या ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको लेकर हमारे आपके बीच में बहुत कंफ्यूजन रहता है। ठीक है, तो हम आपको समझाते चले, ऐसी कोई भी चीज़ जो मैन मेड नहीं है या मैन मेड अगर हो तो वो मैन के कंट्रोल में नहीं हो। जैसे ये जो टाइम है, तो टाइम को मेज़र करने का इंसान ने मेज़रमेंट यूनिट बनाया, घड़ी बनाया, और घड़ी में जो टाइम को मेज़र करने का यूनिट बनाया, ठीक है, उसको भी इंसान ने बनाया। आर यानी घंटा, मिनट, सेकंड, ठीक है। तो घंटा, minute, second, hour, minute, second, ये जो इंसानों ने बनाया, हमारे आपके पूर्वजों ने जिसको बनाया, ठीक है। तो अब आप जरा देखिए, क्या ये टाइम हमारे आपके कंट्रोल में है? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो न, न तो ये सदियों पहले था न आज है। तो ये टाइम हमारे आपके कंट्रोल में नहीं है। सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि यदि जब आप स्टूडेंट थे या यदि कभी आपका कोई एग्ज़ाम होता है, आपका प्रिपरेशन ठीक से नहीं हुआ होता है, तो स्टूडेंट एज ए स्टूडेंट इंसान यही सोचता है काश काश दो घंटे टाइम मिल जाता, काश दो दिन और टाइम मिल जाता। क्या कभी वो दो दिन आपको मिला? दो घंटे आधे घंटे जो भी आप सोच पाते हैं, क्या वो आपको मिला? नहीं मिला। वो हमारे आपके चाहने से नहीं रुक सकता। वो अपने टाइम के अकॉर्डिंग, अपने सीक्वेंस के अकॉर्डिंग, अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग काम करता रहता है। बात समझ में आ रहा है? तो ऐसी सारी चीज़ों को हम लोग क्या कहते हैं? नेचुरल हैपनिंग्स कहते हैं। क्लियर है? अब आइए बिंग के कॉन्सेप्ट को हम लोग समझें कि बिंग का कॉन्सेप्ट क्या है। सबसे पहले ये देखिए बिंग, जैसे हम एक एग्जांपल लेते हैं बिंग संडे, Being Sunday I decided decided to stay to stay at home, to stay at home. दूसरा, being being a teacher, being a teacher I decided I decided to help to help you, I decided to help you. अब जरा आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, इन दोनों ही सेंटेंसेस में आप ठीक से समझने का प्रयास कीजिए। आप देख पा रहे हैं कि सेंटेंस की शुरुआत किससे हो रही है? बिंग से हो रही है। अब बिंग का हिंदी मीनिंग क्या होता है? के कारण। जैसे आपने गाना सुना था तेरे कारण, ठीक है। तो बिंग अ टीचर यानी कि टीचर होने के कारण, टीचर होने के नाते, बिंग संडे, संडे होने के कारण, संडे होने के नाते। अब नाते मतलब रिश्तेदार नहीं, रिलेशनशिप नहीं दिखाना यहाँ पे, ठीक है। इस बात को आप ठीक से समझिए। बिंग संडे, संडे होने के कारण, बिंग अ टीचर, टीचर होने के कारण, ठीक है। अब इन दोनों ही सेंटेंसेस में बिंग कहाँ आया है? सेंटेंस के आरंभ में, बिगिनिंग में, शुरुआत में लिखा हुआ है, या सेंटेंस बिंग से ही शुरू हो रहा है, आरंभ हो रहा है। और देखिए यहाँ पे बिंग का प्रयोग किसके लिए किया गया है? संडे। संडे क्या है? नेचुरल हैपनिंग्स, हाँ या ना? संडे क्या है? Natural happenings. लेकिन ये टीचर होना, टीचर होना क्या नेचुरल हैपनिंग्स है? नहीं। टीचर होना क्या एक नेचुरल हैपनिंग्स है? नहीं है। बात समझ रहे हैं? टीचर होना एक नेचुरल हैपनिंग्स नहीं है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए आप, तो ये जो संडे था ये नेचुरल हैपनिंग है। हम यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ ये समझा रहे थे, इसका कॉन्सेप्ट ये है कि यदि कोई सेंटेंस बिंग से शुरू हो रहा हो और उसमें बिंग का प्रयोग किसी भी नेचुरल हैपनिंग्स के लिए किया गया हो, तो ऐसे सेंटेंस में हमें बिंग के पहले यहाँ pronoun के रूप में इट का प्रयोग करना कंपलसरी होता है। किंतु यदि बिंग का प्रयोग यदि किसी नेचुरल हैपनिंग के लिए नहीं किया गया हो तो बिंग के पहले यहाँ किसी भी सब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती है। और यदि इस केस में बिंग के पहले किसी भी pronoun का यूज़ किया गया हो, किसी नाउन का प्रयोग किया गया हो, तो वो सब का सब ग्रामेटिकली गलत माना जाता है, ठीक है। तो ऐसी अवस्था में बिंग के पहले ये सेकंड वाले केस में जहाँ पे बिंग का प्रयोग किसी भी नेचुरल हैपनिंग के लिए नहीं किया गया है, किसी प्राकृतिक घटना के संदर्भ में नहीं किया गया है, इसके पहले हमें किसी भी सब्जेक्ट की, किसी भी नाउन या pronoun की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है।
लेकिन यदि इसका प्रयोग किसी नेचुरल प्राकृतिक घटना के संदर्भ में किया गया हो तो इसके पहले कंपलसरी आपको यहाँ पे इट का प्रयोग करना ही होगा। यदि नहीं करेंगे तो ग्रामर की गलती होगी। ठीक है, चलिए अब इनको समझने के बाद हम लोग चलते हैं स्लाइड की तरफ और वहाँ पे देखते हैं क्या कुछ क्वेश्चन है इस तरीके के इनके रेफरेंस में जिसको हम लोग सॉल्व कर सके। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपको दिख रहा है प्रीवियस ईयर का, फटाफट इनको एक बार आप खुद से जल्दी से सॉल्व करने का प्रयास कीजिए। चलिए आते हैं और अब यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर वन में बीइंग अ सन्नी डे। अब सन्नी डे मतलब धूपदार दिन, ठीक है। तो अब ये धूप हो, छाँव हो, बारिश हो, ठंड हो, जैसा भी हो, आंधी तूफान आए, ये सब क्या है, नेचुरल। तो नेचुरल हैपनिंग हो गया। नेचुरल हैपनिंग के संदर्भ में इसका यूज़ किया जा रहा है। तो बीइंग के पहले हम लोग यहाँ पे किसका यूज़ करेंगे, तो हम लोग यहाँ यूज़ करेंगे pronoun it का, ठीक है। सेकंड वाले सेंटेंस में चले, being a well known scientist, एक जाना माना फेमस वैज्ञानिक होने के कारण। तो साइंटिस्ट होना और वो फेमस हो या नहीं हो, जैसा कैसा भी हो, किसी भी तरीके का हो, चूँकि ये साइंटिस्ट होना कोई नेचुरल हैपनिंग नहीं है, इसलिए यहाँ पे इस सेंटेंस में हमें बिंग के पहले किसी भी pronoun का प्रयोग करने की कहीं कोई भी ज़रूरत नहीं है। और फिर भी यदि यहाँ पे किसी pronoun का या नाउन का यूज़ बिंग के साथ किया जाए तो वो ग्रामर की गलती हो गई, ये सेंटेंस करेक्ट है। इसका आंसर यहाँ पे बनेगा नो एरर, ठीक है। इसका आंसर क्या बनेगा, तो इस सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा option number D, no error, ठीक है। चलिए यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या कुछ और क्वेश्चन है हम लोगों के लिए। तो शायद कुछ और क्वेश्चन भी है। अब यहाँ देखिए, it is a pleasant day, ठीक है। अब ये देखिए, तो यहाँ पे हमें इसके आंसर के रूप में प्लेजेंट डे, एक सुहावना दिन, जिसको हम लोग बढ़िया मौसम मानते हैं, जैसा भी या जिस किसी भी टाइप के वेदर को आप प्लेजेंट मानते हो अपने अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग। अब ये प्लेजेंट डे होना, ये क्या है, नेचुरल हैपनिंग से, नेचुरल हैपनिंग से। तो फिर देखिए हमारा आंसर क्या बन जाएगा, it being a pleasant day. Next आगे बढ़ते हैं यहाँ से, और आप देख पा रहे हैं ये सारे आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए SSC के क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट कुछ और क्वेश्चन देखें यहाँ पे हम लोग, फिर से ये देखिए, ये क्या है, बिंग अ रेनी डे। तो क्या करें, बिंग के पहले हम लोग यहाँ पे यूज़ कर ले pronoun it का। हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा it being a rainy day, ठीक है। दैट इज आंसर करेंगे एग्जाम में तो आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट, अब ये रहा प्रेपोजिशन प्लस केस। तो इट, इसको, इस कंडीशन को हमने अभी से थोड़ी देर पहले ही आपको पढ़ाया, पढ़ाया। आज ही के क्लास में हमने आपको पढ़ाया। प्रेपोजिशन के बाद क्या आता है? ऑब्जेक्टिव केस आता है। Let but except and preposition plus objective case, ये उसी का कंडीशन है, उसी का ये टाइप है। तो आइए इसको हम लोग चूँकि पढ़ चुके हैं तो सीधा हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो इनका आप एक बार फटाफट स्क्रीनशॉट लें और जल्दी से इनको सॉल्व करने का प्रयास करें। तो अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए, ये टू क्या है? प्रेपोजिशन है। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझने की ज़रूरत ये है कि हु का यूज होता है सब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में? सब्जेक्टिव केस में। और ये जो pronoun होता है हुम, इस हुम का यूज करते हैं ऑब्जेक्टिव केस में। कौन से केस में? ऑब्जेक्टिव केस में इसका यूज हम लोग करते हैं। ठीक है, तो हु का यूज करते हैं सब्जेक्टिव केस में, हुम का यूज करते हैं ऑब्जेक्टिव केस में। और ये क्या है? टू क्या है? प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन के बाद कौन सा केस आता है? ऑब्जेक्टिव केस। तो हु को चेंज कर देंगे हुम में, हु को चेंज कर देंगे हुम में, हु को चेंज कर देंगे हुम में। ठीक है, अब यहाँ पे एक और आपको कॉन्सेप्ट सीखने की ज़रूरत है। अगला कॉन्सेप्ट देखिए क्या है। उस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग सबसे पहले यहाँ पे उस कॉन्सेप्ट की ज़रूरत क्यों है उसको हम देखें। ये देखिए ऑफ है, ऑफ के बाद ये ऑब्जेक्टिव केस है, तो अच्छी बात है क्योंकि प्रेपोजिशन के बाद क्या आता है? ऑब्जेक्टिव केस आता है। ठीक है, अब आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि pronoun का जो टेबल हम लोगों ने पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था आई, माई, माइन, मी, ठीक है, यानी ये पूरा का पूरा आई फैमिली। इसी तरीके से पूरे टेबल को हम लोगों ने पढ़ा था अलग-अलग फैमिली में, I family, we family, you family, he family, she family, they family, it family और वन फैमिली। ठीक है, तो अब इनका कॉन्सेप्ट ये है, आप फंसते कहाँ पे हैं? तो फंसते हैं आप यहाँ पे कि यदि कोई भी प्रेपोजिशन आए, प्रेपोजिशन के बाद यदि यहाँ आपको कोई भी pronoun दिखाई दे, क्या दिखाई दे? pronoun दिखाई दे, और इस pronoun के बाद यहाँ पे आपको कोई वर्ब दिखाई दे, तो वर्ब के पहले आता है सब्जेक्टिव केस। ये डिमांड करता है कि मुझे चाहिए सब्जेक्टिव केस, क्या चाहिए? तो इसको चाहिए सब्जेक्टिव केस। प्रेपोजिशन कहता है कि हम अपने बाद रखते हैं ऑब्जेक्टिव केस को, तो यहाँ आना चाहिए ऑब्जेक्टिव केस, यहाँ आना चाहिए ऑब्जेक्टिव केस। अब जरा देखिए यहाँ पे घमासान हो गया। वर्ब कहता है कि हम अपने से पहले रखेंगे सब्जेक्टिव केस को, प्रेपोजिशन कहता है कि हम अपने बाद रखेंगे ऑब्जेक्टिव केस को। यहाँ पे वर्ड एक ही आना है और सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव की लड़ाई शुरू हो गई, टसन हो गई भाई। ठीक है, तो जब ऐसा टसन शुरू हो जाए तो इससे बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं पॉसेसिव केस का, और पॉसेसिव केस के रूप में हम लोग यूज़ करते हैं पॉसेसिव एडजेक्टिव का। किसका?
तो अब यहाँ ज़रा ध्यान से आप देखिए, यहाँ पे न तो हम सब्जेक्टिव केस का यूज़ करते हैं और ना ही हम ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ करते हैं। हम यहाँ पे यूज़ करते हैं पॉसेसिव एडजेक्टिव का। किसका? पॉसेसिव एडजेक्टिव का। किसका यूज़ करते हैं? पॉसेसिव एडजेक्टिव। यानी आई फैमिली में बात करें तो पॉसेसिव एडजेक्टिव क्या होता है? माई। वी फैमिली में तो आर, यू फैमिली में योर, ठीक है, योर्स नहीं, एस वाला नहीं, बिना एस वाला, सेकंड कॉलम में, pronoun का जो सेकंड कॉलम था उसमें। ही फैमिली में his, she family में हर, इट फैमिली में इट्स, I T S, ठीक है, I T apostrophe S नहीं, I T apostrophe S का मीनिंग होता है इट इज़, ठीक है। दे फैमिली में देयर, वन फैमिली में O N E apostrophe S वाला, ठीक है। चलिए तो अब आ जाइए यहाँ पे, देखिए यही कॉन्सेप्ट यहाँ डिमांड कर रहा है। ये प्रेपोजिशन कह रहा है कि हम अपने बाद रखेंगे ऑब्जेक्टिव केस को, ये है वर्ब। ये वर्ब कह रहा है कि हम अपने बाद यहाँ ऑब्जेक्टिव आने ही नहीं देंगे, यहाँ रखेंगे सब्जेक्टिव। तो मीडिएटर के तौर पे हम लोग किसका यूज़ करेंगे? न तो आई को लिखेंगे न मी को लिखेंगे, इन दोनों के बीच बचाव में हम लोग क्या यूज़ कर लेंगे? हम लोग यूज़ करेंगे पॉसेसिव एडजेक्टिव जो है माई, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, बोर्ड को क्लियर करते हुए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, देखें क्या कुछ और क्वेश्चन है। ये वही क्वेश्चन था पॉसेसिव एडजेक्टिव का जो अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया। तो आइए इनके कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। ये रहे आपके सामने कुछ क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पे ऑफ, ये ऑफ क्या है? प्रेपोजिशन, ठीक है। ये बिंग क्या है? ये वर्ब। तो वर्ब को चाहिए सब्जेक्टिव, प्रेपोजिशन को चाहिए ऑब्जेक्टिव। केस फंस गया, फंस गया। तो अब हम क्या करेंगे? हम यूज करेंगे पॉसेसिव एडजेक्टिव। और यहाँ देखिए ये माई ऑलरेडी क्या है? पॉसेसिव एडजेक्टिव है, इसलिए इस सेंटेंस में कहीं कोई ये जो ब्रैकेट वाला पार्ट है ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट है। इस ब्रैकेट वाले गिवन पार्ट में आपको इम्प्रूवमेंट करना होता है, जिसके लिए चार ऑप्शन आपको गिवन होते हैं। यदि वो गलत है तो उसके लिए इन रिलेटेड पार्ट में से किसी एक का यूज़ कीजिए। यदि वो पार्ट सही है, ब्रैकेट वाला पार्ट यदि ग्रामेटिकली करेक्ट है तो आपको आंसर करना होता है नो इम्प्रूवमेंट। तो चूंकि यहाँ पे पॉसेसिव एडजेक्टिव की ज़रूरत थी और माई ऑलरेडी है पॉसेसिव एडजेक्टिव, यानी सेंटेंस बिल्कुल ग्रामेटिकली करेक्ट है, तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? आंसर बनेगा हमारा नो इम्प्रूवमेंट, नो इम्प्रूवमेंट, ठीक है। मज़ा आ रहा होगा। तो अब मज़ा को थोड़ा सा और आगे बढ़ाया जाए और चलते हैं अगले स्लाइड में। अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में हम लोग को क्या करना चाहिए, ये देखिए ये है वन, तो प्रत्येक फैमिली का अपना अपना हेल्पर होता है, यानी कि पॉसेसिव एडजेक्टिव और पॉसेसिव pronoun होता है। तो यदि कोई भी personal pronoun जिस किसी भी फैमिली का हो, उसी फैमिली का उसका हेल्पर अर्थात पॉसेसिव एडजेक्टिव हम लोग यूज़ करते हैं। तो आई का क्या यूज़ करते हैं? माई, ठीक है, आई का माई, वी का आर, यू का योर, ठीक है, फिर ही का हिज, सी का हर, इट का इट्स, I T S, फिर दे का their, T H E I R, ठीक है, और वन का O N E apostrophe S. आइए इन क्वेश्चन को हम लोग यहाँ सॉल्व करना शुरू करें। ये देखिए वन सेंटेंस में सब्जेक्ट के रूप में यूज़ किया गया है, तो फिर इसके लिए हमें क्या यूज़ करना चाहिए? One should look for his own, नहीं, हिज की जगह हम क्या यूज़ करेंगे? वन का पॉसेसिव एडजेक्टिव वंस, ठीक है। Vijay having finished his paper he left. अब यहाँ पे देखिए ही की कोई ज़रूरत नहीं, ये है सुपरफ्लुअस। तो ऐसे भी कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं जिसमें pronoun को अननेसेसरी तरीके से, अवांछित तरीके से यूज किया जाता है। तो सिंपली इस क्वेश्चन को करेक्ट करने का तरीका होता है कि जहाँ पे अनवांटेड नाउन या pronoun का यूज़ किया गया है, आप सिंपली उसको रिमूव कर दीजिए, सेंटेंस हो जाता है हमारा करेक्ट, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ही को रिमूव कर देंगे। सिंपल सा आंसर बनेगा हमारा Vijay having finished his paper left the examination hall. Vijay ने जब अपना पेपर समाप्त कर लिया तो विजय अपना पेपर समाप्त करने के बाद जो उसका पेपर होगा वो वहाँ जो भी एग्जामिनी होगा उसको दे देगा, ठीक है। जो भी वहाँ पे गार्डिंग का काम कर रहा होगा, जो भी टीचर फैकल्टी वहाँ प्रेजेंट होंगे उनको पेपर सबमिट कर देगा, सबमिट करके एग्जाम हॉल से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बोर्ड को क्लीन करते हैं और चलते हैं यहाँ से आगे की ओर हम लोग। ये एक और क्वेश्चन है आपके सामने, आई एंड ही। अब जरा देखिए 2 3 1 1 2 3 हम लोग पढ़े थे, have prepared the lesson thoroughly, जो लेसन था उसको हम लोगों ने ठीक से प्रिपेयर किया। ये क्या है? सॉरी, ये आई क्या है? फर्स्ट पर्सन, ही क्या है? थर्ड पर्सन। तो हमारा सीक्वेंस क्या होता है? 2 3 1। अब देखिए इसमें से सेकंड पर्सन प्रेजेंट नहीं है, सेकंड पर्सन हटा दिया, हमारे पास क्या बचेगा? 31। यानी कि हमारा आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा he and I, he and I, ठीक है। चलिए थोड़ा सा और आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो आइए इस क्वेश्चन को भी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। She reminded where to leave the papers, तो उसने मुझे याद दिलाया था कि पेपर को कहाँ पे छोड़ना है, रखना है, ये देकर आना है। तो सेंटेंस बिल्कुल सही है, where to leave the paper, where I had to leave the paper. यहाँ पे देखिए यदि आई का यूज़ हम लोग कर लें तो ये थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर दिखता है।
उसने मुझे, अ, रिमाइंड करवाया कि पेपर कहाँ पर छोड़ना था। Reminded me where I had to leave the paper, हाँ ये भी सही है। अ, me where to leave, she reminded me where to leave the paper, ये ज़्यादा सही है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा? मी। उसने मुझे याद दिलाया कि पेपर कहाँ पे छोड़ना था, तो पेपर छोड़ना किसको था? मुझे ही। अब इसमें यदि यहाँ पे हम आई का यूज़ करें, जैसे यदि ये हम आंसर करते हैं ऑप्शन नंबर ए, तो उसने मुझे याद दिलाया, ये रिमाइंड क्या है? वर्ब है, तो वर्ब के बाद ये ऑब्जेक्टिव कैसा आ जाएगा? मी, ठीक है। और इसके बाद यदि ये इस आई का हम लोग यूज़ करते हैं तो ये तो अंडरस्टूड है ना भाई कि पेपर हम ही छोड़ेंगे, जिसको रिमाइंड करवाया जा रहा है, जिससे बताया जा रहा है कि आपको पेपर कहाँ छोड़ना है, पेपर रखने का छोड़ने का काम भी वही करेगा। तो यहाँ पे ये अनवांटेड हो गया, सुपरफ्लुअस। और इसको यदि हम लोग यूज़ करते हैं तो यहाँ पे रिमाइंडेड, किसको रिमाइंड करवाया ये पता ही नहीं है, तो ये अधूरा हो जाएगा। इससे ज़्यादा बेहतर आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी। तो correct answer is option number C. Next आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को आइए हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करें। ये देखिए, did their bus come on time, तो क्या उन लोगों की बस सही समय से आई। अब देखिए ये क्या है, बस क्या है, सबसे पहले बस क्या है, नाउन। तो देयर्स ऐसा तो होता ही नहीं है। ये देयर्स, इसका यूज़ हम लोग कब करते हैं, ये हमने आपको pronoun के फर्स्ट क्लास में बताया था। इसका यूज़ हम लोग करते हैं विदाउट नाउन। तो यहाँ पे बस लिखा हुआ है, बस क्या है, नाउन है, तो ये भी नहीं होगा। अब हमारा आंसर क्या बनेगा, ये बनेगा। Correct answer is option number C. Next, I and my parents live together, I and my parents live together. अब देखिए ये आई क्या है, फर्स्ट पर्सन, माय पेरेंट्स क्या है, ये है थर्ड पर्सन। अब ये दोनों साथ साथ रहते हैं, यानी कि प्यार मोहब्बत वाली बातें हो रही है, साथ साथ तभी रहेंगे जब दोनों में सामंजस्य हो, प्यार मोहब्बत हो, वरना नफरत हो जाएगी तो साथ में थोड़ी रहेंगे, ठीक है। तो इसका सीक्वेंस क्या होता है भाई, टू थ्री वन। अब इसमें देखिए सेकंड पर्सन एब्सेंट है तो सेकंड को हम हटा दिए, इसका सीक्वेंस क्या बनेगा, three and one, that is इसका करेक्ट आंसर बनेगा my parents and I, my parents and I. Correct answer is option number B, ठीक है। आइए कुछ और क्वेश्चन को हम लोग फटाफट यहाँ पे सॉल्व करते चलें और चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड में। आइए ये क्वेश्चन देखें हम लोग, I have bought the book, ठीक है, इट। अब ये देखिए ये जो इट्स है, आप में से कुछ बच्चों को यहाँ पे डाउट होता है कि ये जो इट्स होता है और ये जो इट्स होता है दोनों में क्या अंतर है। भाई ये क्या है, तो ये है आपका possessive adjective, P O double S E S I V, possessive adjective है ये। और इसका मीनिंग होता है इट इज, इसका मीनिंग होता है इट इज। एपोस्ट्रॉफी का मीनिंग ही होता है समथिंग इज मिसिंग। एपोस्ट्रॉफी का यूज तभी करते हैं जब कुछ मिस हो रहा हो, ठीक है, कुछ वहाँ से रिमूव कर दिया गया हो।
अब देखिए यहाँ पे इट इज़, तो इज़ क्या है, वर्ब है। वर्ब के बाद क्या चाहिए, कोई ना कोई ऑब्जेक्ट चाहिए। तो वर्ब के बाद ऑब्जेक्टिव केस रखिए, ऑब्जेक्टिव केस क्या आ गया, मी, ठीक है, इट इज़ मी। नेक्स्ट यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन में देखिए हम लोग डॉट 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 यानी कि dash that thirteen is an unlucky number. अब ये माना जाता है, माना जाता है, ऐसा विश्वास किया जाता है कि थर्टीन क्या है, एक अनलकी नंबर है। तो इसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं option number D, it is believed, ऐसा माना जाता है, ऐसा विश्वास किया जाता है। अब फिर देखिए यहाँ पे आया it is dash who is to be blamed, it is dash who is to be blamed. अब ये देखिए इज क्या है, वर्ब बी ई बी का पार्ट है, वर्ब बी ई बी के बाद क्या आता है, तो सब्जेक्टिव के साथ है। आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। ये हमने आज ही के क्लास में आपको जब पढ़ाना शुरू किया था वर्ब बी वाला कॉन्सेप्ट बताया था कि बी के कितने फॉर्म होते हैं, तो छः फॉर्म होते हैं, is, am, are, was, were और बी ई बी। तो ये देखिए इसके बाद क्या आ गया, सब्जेक्टिव केस, ठीक है। तो आज के क्लास को हम लोग यहाँ पे विराम देते हैं, यहाँ पे हम लोग कंक्लूड करते हैं। इसके आगे की चीज़ों को फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो सेशन को चूँकि ये बिल्कुल निःशुल्क है, इसमें किसी प्रकार का कोई भी हिडन चार्ज नहीं है, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा की संख्या में अपने दोस्तों तक, पड़ोसियों तक, संबंधियों तक, भाई बहनों तक, सब तक पहुंचाइए, सब तक इसका प्यार बांटिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सेलेक्ट हो सकें, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आप सबों का।